नमस्कार, स्वागत आप सभी का बाजार की हलचल के अंदर। मैं हूं आपके साथ अखिलेश राठी और बाजार की हलचल में चर्चा करेंगे यहां पर हम कृषि फसलों की। सबसे पहले चर्चा करेंगे यहां पर गेहूं की, जानेंगे कि गेहूं के बाजार से क्या खबर निकल के सामने आ रही है। तो आपको बता दें कि जब से रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध छिड़ा है, तब से काफी सारे खाद्यान्नों की सप्लाई चेन पर असर पड़ा है। जो भी चीजें रूस और यूक्रेन से आती थी उन सब की सप्लाई रुकी है और कीमतें बढ़ी हैं। ब्लैक सी पर कंटेनर्स फंसे हुए हैं और इसका असर पूरे विश्व की economy पर भी पड़ा है। इसमें से एक ऐसी चीज है जो पूरे विश्व के लिए बेहद जरूरी है और वो है गेहूं। रूस यूक्रेन युद्ध से वहां से बड़ी मात्रा में होने वाली गेहूं की सप्लाई रुकी है। आपको बता दें कि रूस और यूक्रेन की पूरे विश्व में गेहूं की हिस्सेदारी तीस फीसदी की है, यानी कि यह दोनों देश मिलकर पूरे विश्व की एक तिहाई की गेहूं की सप्लाई करते हैं। इससे भारत जैसा देश जहां पर गेहूं को हर खाने में शामिल किया जाता है, में गेहूं की कीमतें लगातार बढ़ी थी। सरकार ने गेहूं की MSP 2022-23 के लिए दो हज़ार पंद्रह रुपए प्रति क्विंटल तय की हुई है, लेकिन मंडियों में यह 2500 तक बिकता नजर आया और कहीं-कहीं तो इससे भी ज्यादा दाम देखने को मिले। दरअसल रूस यूक्रेन के युद्ध शुरू होने से जो गेहूं की सप्लाई रुकी है उसको पूरा करने के लिए दूसरे देशों ने भारत की ओर रुख किया था। ऐसे में भारत से गेहूं के निर्यात में जोरदार तेजी देखी जाने लगी। भारतीय गेहूं की निर्यात मांग बढ़ने से व्यापारियों ने किसानों से MSP से ज्यादा भाव में गेहूं खरीदकर स्टॉक करना और निर्यात करना शुरू कर दिया था। भारत सरकार ने किसानों को और व्यापारियों को काफी प्रोत्साहित भी, प्रोत्साहित भी किया था, लेकिन सूत्रों का यह कहना है कि यह जो निर्यात हो रहा था वह असंतुलित तरीके से हो रहा था। सबने यह देखा कि गेहूं निर्यात मांग जोरदार है तो मुनाफा कमाया जाए, लेकिन किसी ने यह नहीं सोचा कि यह जो असंतुलित तरीके से निर्यात हो रहा था उससे आखिर में परिणाम क्या होते। सूत्रों ने बताया है कि भारत से गेहूं का निर्यात इतने असंतुलित तरीके से किया जा रहा था कि खुद भारत में इसकी किल्लत भी हो सकती थी और भारत को बाद में खुद इसका दाम दोगुने दाम पर आयात करना पड़ सकता था। आपको बता दें कि इस वर्ष गेहूं का उत्पादन पिछले वर्ष के मुकाबले कम ही बताया जा रहा है। जून में समाप्त होने वाले फसल सत्र 2021-22 में भारत का गेहूं उत्पादन करीब एक हजार चौंसठ दशमलव एक लाख टन रहने की संभावना है। यह पिछले साल के उत्पादन की तुलना में 38 लाख टन कम है और 1113.2 लाख टन उत्पादन के पहले अनुमान की तुलना में लगभग 4.39% कम। गेहूं उत्पादन करने वाले राज्यों में गर्म हवाओं से फसल प्रभावित हुई, जिससे उत्पादन कम रहने का अनुमान लगाया गया है। खाद्यान्न उत्पादन को लेकर जारी तीसरे अग्रिम अनुमान के मुताबिक देश में कुल मिलाकर अनाज उत्पादन 3145.1 लाख टन रहने की संभावना है, जो पिछले साल हुए 3107.4 लाख टन उत्पादन की तुलना में ज्यादा ही है। सूत्रों का कहना है कि पूरे विश्व में गेहूं का स्टॉक डिमांड के मुकाबले पर्याप्त है। रूस और यूक्रेन के बीच जो युद्ध चल रहा है, इसकी वजह से ब्लैक सी से होने वाली आवाजाही बंद हो रखी है, जिससे पूरी दुनिया के शिपमेंट्स यहाँ पर अभी इस समय फंसे हुए हैं और इसीलिए ही गेहूं की यह स्थिति पैदा हुई थी। और अब जब भारत सरकार ने गेहूं के निर्यात पर रोक लगा दी है तो इसकी कीमतें नीचे गिरना तय ही है। अभी फिलहाल गेहूं की कीमतों में भले ही ज्यादा गिरावट ना आए, लेकिन जैसे ही ब्लैक सी से आवाजाही शुरू होगी, हर एक commodity की कीमतों में जोरदार गिरावट आएगी और इसमें गेहूं भी शामिल रहेगा। सरकार के गेहूं निर्यात पर रोक लगाते ही गेहूं की कीमतें 2500 से सीधे 2100 रुपए प्रति क्विंटल पर आ गई थी, जो कि अब और ज्यादा गिर चुकी हैं। मध्य प्रदेश में गेहूं की कीमत इस सीजन में पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य 2015 रुपए प्रति क्विंटल के नीचे तक पहुंची है। गेहूं की कीमतें भले ही गिरी हों, लेकिन गेहूं के आटे की कीमत अभी भी बढ़ी हुई है। इस पर कारोबारियों का कहना है कि उन्होंने महंगे दामों पर किसानों से गेहूं की खरीद की है, तो आटा सस्ता कैसे बेच दें। तो यानी कि जिस हिसाब से अभी गेहूं का सिनेरियो बनता नजर आ रहा है, उससे तो यही लग रहा है कि गेहूं की जो कीमतें हैं उनमें अभी और गिरावट बनने की संभावना है।